हालो स्टुडेंट वेलकम आज के वीडियो में अपन लोग जानेंगे विदुच्छेतर रेखाए या इनको अपन लोग कहते हैं विदुच्छेतर रेखाए अपन लोग होते है विदुच्छेतर रेखाए इनकी डेफिनिशन क्या होगी विदुच्छेतर रेखाओ कि फिरन इस गुण्धरम पड़ेंगे अपन लोग और विदुच्छेतर रेखाओ कि जो अउधार्ना वेल्डेंगे उन में से गोई क्योसन पूछा जाता लेकिन हार टॉपिक अच्छा यह ठीक है तो यहां मैं आप से पूछू कि जैसे अपन लोगों ने कल इलेक्ट्रिक फिल्ड पड़ा विदुचेतर पड़ा वोई भी आवेश अपने चारो और विदुचेतर उत्पन करता है ठीक है लेकिन अपन लोग उस विदुचेतर को कैसे देखे कैसे उस विदुचेतर को रिप्रेजेंट करें अपन लोग उस विदुचेतर का क्या डाइग्राम होना चीए ठीक है जैसे मैंने कहा बताओ इस बोर्ड पर कहां पर विदुचेतर फेला हुआ है तो उस विदुचेतर का कोई ना कोई ऐसा डाइग्राम बनना चीए जिससे अपन लोग विदुचेतर को परदशित कर सके कोफी और किताब के अंदर तो सब सब पहले डेफिनेशन तो यही बना दी माईकल फेराडे ने कि विदुचेतर को किसी भी जगह पर विदुचेतर को परदशित करने के लिए अपन लोग चितरात्म के रूप से विदुचेतर को चितरात्म के रूप से चितर के रूप में परदशित करने के लिए अप भी सकते हैं क्या है पहले definition कि किसी भी जगह पर विदुचेतर को चितर के रूप में प्रदोशित करने के लिए अपन लोग कुछ रेखाई कीसते हैं उन रेखावों को आपन लोग कहते हैं विदुचेतर रेखा लेकिन यह definition अपन लोग के लिए ज्यादा काम की नहीं है जो definition यदि पुछ ही जाए थी जो कौन सी definition लिखी जानी चीए वो माइकल फेराडे ने बताई वो आप इधर देखना है दोनों definition पर से आपको नोटसों मिलेगे second definition यह है कि यह कोई charge है source charge जो अपना electric field अपने चारो और उत्पन करके रखा हुआ है ठीक है और इसके electric field के अंदर जैसे ही मैं किसी test charge को किसी अन्यावेश को लेके आता हूँ तो वो अपनी nature अपनी प्रकति के according आकर्षण या प्रतिकर्षण बलका अनुभव करता है ठीक है माना यह positive charge source परिक्षन आवेश test charge मैंने आपको कहा तो इसको धनावेश मान के intensity निकालते electric field के अपन लोग ओके ठीक तो अब इदर देखना जैसे ही मैं source charge के area में इस source charge स्रोत आवेश के इलाखे में जैसे इस अन्यावेश को लेके आता हूं तो यह इसके उपर बल लागाता है इसका जो चेतर है जिसे अपन लोग विदुचेतर के नाम से जानते है वो विदुच के कारण उस बल के कारण यह चलना स्टार्ट हो जाता है आकर्ष्ण का लगाएगा तो इदर और प्रतिकर्ष्ण का लगाएगा तो इदर यह दोड़ेगा उस बल के कारण चलेगा चलने के लिए दोड़ने के लिए अपन लोग जानते रस्ते की आवश्रक्ता होती है मार चाहिए रस्ता चाहिए ठीक है तो फिर आडेने यही सोचा कि मैं इस रोत आवेश के पास में जैसे ही इस परिक्षन आवेश को लाता हूं तो यह चलेगा या तो इदर और या इदर यहां रखता हूं तो या तो इदर आएगा इसके पास यह से दूर या तो इदर इसके पास आएगा यह इससे दूर या तो इसके पास आएगा यह इससे दूर चलेगा तो यह जिस काल्पनिक रस्ते पर चलता है क्योंकि वो रस्ता अपने को नजरत नहीं आता है लेकिन चलेगा जरूर आकश्म परतिकर्श्म के एकार बल लगेगा और वो जा ठीक है या तो इसकी हो रहाएगा या दूर जाएगा तो यह जिस काल्पनिक रस्ते पर चलता है यह रस्ता इसका काल्पनिक इसलिए कि अपने इसको देख नहीं पा रहे हैं सेंस नहीं कर पा रहे हैं तो यह काल्पनिक रस्ता है इस काल्पनिक रस्ते को बताने के लिए अप अपन लोग इस रोट चार्ज को नेगेटिव लेते हैं और यहां रखूं इसके पास आता है आपकर्शन के कारण तो इस कंडिशन में अपन लोग इसके रस्ते इसके मारक को इस प्रकार से अपन रेखाओ के द्वारा परदशित करते हैं तो इधर देखना यह श्रोट आवे टेश्ट चार्ज को इसके इलाखे में राके रखते हो तो उस टेश्ट चार्ज के उपर फोर्ष लगता है आकर्शन या प्रतिकष्न का और उस बल के अकारण यह यह तो दूर जाता है यह पास आता है तो माइकल फेरा डे निया सोचा कि यह जिस रस्ते से जाएगा जिस के लिए अंदर की ओर तो किसी भी आवेश के विदुचेत्र को प्रदशित करने के लिए अपन लोग जो काल्पनिक रेखा है और यह रेखा क्या है आवेश का रस्ता है काल्पनिक रस्ता है ठीक है तो जो काल्पनिक रेखा है अपन लोग काम में लेते हैं बस उनी काल्प कहते हैं तो यह हैं कि किसी भी आवेश के द्वारा इत्पन विदुच्हेत्र को आप लोग जिन कालपनिक रेखाओ से Kant करते हो वस उनी कालपनिक रेकाओं का नाम है विदुची प्रफेनेशन और ये काल्पनिक रेखा किसके लिए खीची गई है तो ये माना गया कि परिक्षन आवेश टेस्ट चार्ज इन रस्तों से होकर के गुजरता है ये जो लाइने है ये लाइने परिक्षन आवेश का रस्ता है जो कल्पना मातर है कि और कल्पना कर सकते हैं तो आप लोग को बटा या दो definition याद रखनी है कि विदुचेतर को किसी भी जगह पर परदशित करने के लिए उसको चितरात्म क्रूप से परदशित करने के लिए अपन कुछ रेखाय काम में लेते हैं उन रेखाओं को विदुचेतर रेखाय या विदुदवल रेखाय कहते हैं दूसरी definition है जब दूर आएगा, चलने के लिए वो जिस रस्ते पे चलता है, जिस मार्ग को चुनता है, बस उसी मार्ग को अपने एक रेखा से परदशित करते हैं, और उसी मार्ग को अपने जिस रेखा से परदशित कर रहे हैं, वही रेखा है विदुद बल रेखा या विदुद बल रेखा कोँए जबांव कि दाओ के गुणदरम तो 9-10 के गुणदरम है वो आप को सुनते जाना है और में पोटल नीवर परोप्रोपलिवं नंबर पर शेर करो मैं तर announ devrait क्या है उनको समझना या य। जब抹न हो सबसे पहला बीद्रम है कि विदू छेतर रेखा ये काल्पनिक है कि किसे कह रहे हैं आपनों विदू छेतर रेखा तो आवेश जिस काल्पनिक रस्ते पे चलता है वस वो काल्पनिक रस्ता ही विदू छेतर रेखा तो इसका मतलब विदू छेतर रेखा काल्पनिक है एक्षन आवेश के बल लगता है यह बात याद रखना कि विदूद छेत्र रेखा जरूर कालपनिक है लेकिन वह जिस चेत्र को प्रदशित कर रही है वह रियल में वह छेत्र है ठीक है तभी तो किसी अन्यावेश को जब मैं वहाँ लाता हूं तो उसके उपर आकश्म या प लेकिन ये जहां अपनलोग विदुचेतरे रेखाए बनाते हैं, वहां ये वास्तवी कुम ऻिदुचेतर को करती हैं सेकिन्ड गुन्धरम Normal फ़स्ट हो गया सेकिन्ड गुन्धरम सुन्द बिटा क्या है सेकिन्ड है कि जी chciaटर रेखाए पलस से विदु 2 छेत्र में प्रिक्षनावेस को लाने पर वह दूर भागता है तो मतलब उसका रश्टाय से दूर होगा तो विदु 2 छेत्र रेखा coastal रेखा दूर होगी तो इसका मतलब विदु 2 छेत्र रेखा है पलस से तो start होती है दूर जाती है और minus 5 होती है जब आप माईनस के विदुचंटर को पदाशित करोगे माईनस के विदुचंटर में friction always को लाओगे तो उस condition वो friction always उस माईनस के विदुचंटर की उन दोड़ा चला आएगा तो इस condition में आपको याद रखना है विदुचंटर रेखाए पलस से start होती है और माइनस में end होती है तो यदि पलस और माइनस दोनो एक साथ मेलू पलस और माइनस दोनो चार्ज तो यह माना जाता है कि विदू छेटर रेखा है पलस से स्टार्ट होके माइनस पे खत्म होती है electric field पलस से स्टार्ट प्रारंग होगा और माइनस पे समाप्त हो जाएगा ठीक यदि दोनों हो तो लेकिन यदि सिंगल हो केवल पलस ही हो यदि केवल माइनस ही हो तो क्या माना जाता है तब ऐसे माना जाता है कि विदू छेतर रेखाए पलस के लिए क्या माना जाता है कि ये रस्ता कहां से आ रहा है अनन्त से आ रहा है अब इड़ा मैं आपको बता दू अनन्त किसे कहते है अपनी फिजिक्स में याद रखना अपनी आख जहां तक देखती है वो अनन्त से पहले है और जहां देखना बंद कर देती है वहां से अनन्त से श्टार्ट हो जाता है अपने जो भी sensor लगे हुए है पूरी बोड़ी के अंदर वो sensor जहां तक sense कर सकते है वहां तक तो अनंत से पहले है और जैसे ही sensor sense करना किसी चीज को अनुभव करना बंद कर देते हैं वहां से अनंत इस्टाफ हो जाता है जैसे मैं आपको बता हूँ कि मैं इस बोड़ के यूँ चिपक गया और चिपक के उपर के और देखता हूँ अपनी गर्दन को नहीं लगँगा आँखों से उपर के और देखूंगा तो मेरे को वास्ट ये दीवार की थोड़ी से उचाई दिखाई दे रही है इससे आगे मे अपने पास सेंसर आँख है नाख है कान है जीव है काफी सारे सेंसर अपने पास तो मैं तो अपना आँखों को लेके चलेंगे तो जहां तक आप लोग देख सकते हो वो आपकी लिमिट में है वो अनंत से पहले है जहां आपके देखने की शमता किसी उप्रण के देखने की शम्ता सेंस करने की शम्ता end वहाँ से अनन्त माना जाता है यह याद रहा है तो पलस आवेश यदि सिंगल हो विल्गित आवेश हो अकेला आवेश हो एकल आवेश हो isolated charge हो तो पलस से तो स्टार्ट होगी अनन्त पर समात होगी और माइनस के लिए अनन्त से आकर माइनस पर खत्म होती है अकेले के लिए और जबकि डबल हो तो पलस से सुरूँ के माइनस पर खत्म होती है तो अगला second गुण धरम आपको यह याद रहना है कि एकल धनावेश एकल रिणावेश के लिए start अनन्त से इसके लिए और खत्म भी अनन्त पर और यह दोनों हो तो पलस से start होके माइनस पर खत्म होती है इसी के साथ अगला गुण धरम भी है यह कभी ऐसा नहीं होगा चेतर रेखाओ के लिए विदुद चेतर रेखा या विदुद बल रेखाओ के लिए यह गुण धरम कभी नहीं लगेगा कि यह पलस से start होके माइनस पर खत्oise और माइनस से start होके पलस पर खत्म केने का मतलब विदुद बल रेखा एक बंद लूप का निर्मान नहीं करती यह याल रखना विदुद बल रेखा यह नहीं चलती पलस से माइनस माइनस से पलस, पलस से माइनस माइनस से पलस, कभी भी बंद लूप का निर्माण नहीं करती, बंद पत नहीं बनती, नमबर थ्री हो गया गुंधरम, तो तीसरा गुंधरम आपका ये हो गया, कि ये कभी बंद लूप का निर्माण नहीं करती, चोथा गुंध बल रेखा जीसे ये है पलस से स्टार्ट हो रही है और माइनस पे खतं हु रही है तो इस बीदुत बल रेखा denk किसी भी पॉइंट किसी भी पॉइंट कर्म इसपर एक खीचू की तो ले तो ये आ इस का इस मैं अपन जानते विदू छेतर रेखा क्या है तो विदू छेतर रेखा विदू छेतर को परदशित करती है वार वार के रहो है विदू छेतर को परदशित करने के लिए पन लोग उस रेखा ये काम में लेते है जो काल्पनिक है लेकिन वास्ति विदू छेतर को परदशित करती ह तो मैं इस रेखा कि किसी भी बिंदू परेदी, इस पर्स रेखा कीसता हूँ, क्या कीसता हूँ, इस पर्स रेखा, किसी भी बिंदू पर, ठीक है, आपको दिख रही होगी इस पर्स रेखा, नहीं दिख रही कोई बात नहीं, बड़ा बना देते हैं, मोटा बना देते हैं, यह विदू छेतर रेखा, एक पॉइंट यहां लिया, एक पॉइंट यहां लिया, एक पॉइंट, यहां इस पर्स रेखा की चुंगा तो इधर जाएगे, यहां इस पर्स रेखा, इधर जाएगे, यहां इस पर्स रेखा, इधर जाएगे, अब सुनो, विदू छेतर रेखा किसी भी बिंदू पर खीची गई इस परस रेका किसको बताती है उस बिंदू पर विदू छेतर की दिशा बताती है किसको बताती है उस बिंदू पर विदू छेतर की दिशा तो बिंदू A, बिंदू B, बिंदू C इन तीनों बिंदों पर विदु छेतर की डारेक्शन अलग-अलग है बिंदु A पर विदु छेतर की डारेक्शन इधर है बिंदु B पर विदु छेतर की डारेक्शन इधर है बिंदु C पर विदु छेतर की डारेक्शन इधर है गुंद्रम करती हैं व्यक्त करती है तो गुंद्रम नंबर आपका फूंसा हो गए ये तीसरा या चोथा स्वेसरे को नहीं काटती जिसे एक बन रेखा यह है दूसरी बन रेखा यह है दोनों ने एक दूसरे को काट दिया तो फेराडे ने कहा कि कभी भी दो विदु छेतर रेखा या आपस में नहीं काटती क्यों नहीं काटती इसका जवाब दिया क्योंकि मैंने अभी आपको कहा कि विदु छेतर रेखा के किसी भी पॉइंट पे खीची गई इस पर सरेखा उस point पर विद्धु छेत्र की दिशा को प्रदशित करती है यही कहा मैंने तो आप इस point पर यह दोनों काट ली है यह है इनका प्रतिछेदन बिंदू कटान बिंदू तो इस point पर आप लोग बेटा इस पर सरेखा खीचो तो इधर देख रहा पर विद्धु छेत्र की दो दिशा है इस point पर विद्धु छेत्र दो डायरेक्शन में जा रहा है तो इसा कभी नहीं हो सकता बेटा आप लोग किसी शन किसी समय किसी जगह पर एक ही डायरेक्शन में चल सकते हो आप यह तो इधर चलोगे या आप लोग इधर चलोगे या आप लोग इधर चलोगे कभी ऐसा नहीं होगा आप इधर भी जा रहे हो और आप इधर भी जा रहे हो आप इधर भी जा रहे हो तो कभी वेसा नहीं होगा कि आप लोग एक ही शमय पर एकी जगा से दो Do direction में गती करें ना, ऐसा नहीं होगा कभी भी कोई particle एकी समय पर एकी जगा से दो direction में गती नहीं करेगा ठीक है, वो एकी direction में जा सकता है एक समय पे तो इसमें एसे कहा कि इस point पर विदू चेतर दो दिशाओं में है इधर भी है विदु छेतर इधर भी है, कभी ऐसा possible नहीं हो सकता इसलिए फेराडे ने कहा कि कभी विदु छेतर रेखा आपस में नहीं काटती याद रहा है, ठीक है अगला गुर्धरम पांच हो गए अगला गुर्धरम सुनना, क्या कहा फेराडे ने फेराडे ने कहा कि यदि आपकी छेतर रेखा है बिल्कुल पास-पास में है नजदीख है यदि आपकी छेतर रेखा है बिल्कुल पास-पास में है नजदीख है तो इसका मतलब क्या है इसका मतलब है कि वहां पर विदु छेतर की मात्रा जादा है और जहां दूर दूर है वहां विदू छेतर रेखाओ की तीवरता करता है अब मैंने आप नोगों को ये विदू छेतर रेखाओ का एक डाइग्रांग दिया कि ये रेखाओ किसी विदू छेतर को परदशित कर रही है किसी विदू छेतर को परदशित कर रही है और मैंने चार आपको रिंग दी ए, बी, सी, और दी चारों रिंग सेम छेतर फल की है सेम एरिया है इका लेकिन आप लोगों ने देखा इस रिंग में से तो बहुत सारी रेखाओ गुजर रही है इस रिंग में से दो गुजरी इस में से एक ही गुजर रही इस रिंग में से और इस में से एक भी नहीं गुजरी नहीं गुजरी इस में से इस में से एक भी रेखा नहीं गुजरी और मैंने अभी कहा प्रों को ये रेखा किसको परदशित करती है यह रेखा इलेक्ट्रिक फिल्ड को प्रदशित कर रही है इसमें से बहुत ज़्यादा रेखाय गुजर्री है मतलब इतने से यहाँ पर इलेक्ट्रिक फिल्ड की इंटेंसिटी इलेक्ट्रिक फिल्ड ज़्यादा पावरफुल है यहाँ पर इलेक्ट्रिक फिल्ड लाइन व विदुद बल रेखाए पास-पास में है वहाँ इलेक्ट्रिक फिल्ड की इंटेंसिटी विदुचेतर ज्यादा पावरफुल होता है विदुचेतर की तीवरता बहुत ज्यादा होती है और जहाँ बल रेखाए दूर-दूर हो विरल हो वहाँ पर दुरूबल विदुचेतर पाया जाता है कमजोर विदुचेतर पाया जाता है तो अगला गुणधरम आप याद रखना जहां विदुचेतर रेखाए पास-पास में सगन हो वहाँ प्रबल विदुचेतर पाया जाता है और जहां विदुचेतर रेखाए दूर दूर हो वहाँ दुरूबल कमजोर विद गुंढ धरम नंबर साथ में सुवना क्या है कि आधि अधिक कहा ले कि विदू छेटर रेखा openings की जो संख्यार है नंबर ऑ और要 को फिंद से kirth l 35 लिक वसंख्या आवेश नेवेश्ण परिमान ख देक समान बातती हों स्रोत आवेश के परिमान के जो आवेश विदुचेतर उत्पन करता है उस आवेश का जितना ज़्यादा परिमान होगा वो उतनी ही ज़्यादा विदुचेतर रेखाए उसके लिए परदशित की ज़िए तो सिंपल सी बात मैंने आपको कहा था गटा कि विदुचेतर पावरफुल होता है वहां समझ जाना विदुचेतर रेखाई पास पास में है अभी तो कहा न मैंने कि विदुचेतर रेखाई जहां पास पास में हो वहां विदुचेतर मजबूत होता है पावरफुल होता है प्रबल होता है और अभी यही कुस दिनों पहले अपने एक दो पहले बताया था कि विदू छेतर का मान येदी बढ़ता है तो विदू छेतर का मान बढ़ता है और अभी बताया वहाँ पल रेखाओ की संख्या भी बढ़ती है तो मैंने इन दोनों रिलेशनों को देखा किन दोनों कि जहां छेतर रेखाओ की संख्या जादा है वहाँ इले इलेक्ट्रिक फिल्ड कम है और इलेक्ट्रिक फिल्ड आवेश के समानुपाती इलेक्ट्रिक फिल्ड नंबर ओफ रेखाओं के समानुपाती लाइन से तो इसका मतलब ये दोनों भी एक दूसरे के क्या होंगे समानुपाती तो इसका मतलब आपके लिए आवेश जितना मैंन प्रवन क्या तो कि अगला घंध मैं जाद रखना ऐन वी इस समानुपाती के चिनको आपनो घटाओ तो एक नियतां काता है एक नियतां काता है यह सुत्र बनता है और बड़ाई सुत्र को में अगले चेप्टर में गाउश का नियम आएगा एक अच्छा इस समानुपाती के चिनको अठाने के लिए नियतां काता है एक कुला मावेश कितनी चेतर रेखाई बनाएगा तो यहां रखो मान आप लो एन का मान पूछ रहा आप लोगों से यहां रखो तो एन बराबर क्यू का मान रखा एक और एफसाइलर नोट यह आया लेकिन बेटा मैंने आपको एक सुछ्टर पहले भी कहा था कि स्मोल के बराबर होता है वन अपोन फॉर पाई एफसाइलर नोट रख रखोगे कि नहीं रखोगे तो नंबर ओप लाइंस बराबर हो गया फॉर पाई के अब आसे इसको सोलू कर लेंगे अपन लोग तो फोर पाई का मान तीन पॉइंट एक चार और गुना के का मान उता नो गुना दस की घात नो फीग इन और नो चोग शतीस और इंटू तीन पॉइंट एक चार और गुना दस की घात नो आप यहां से पॉइंट अठाओगे तो दो जीरो नीचे जाएगी जाएगी और दो जीरो को में उपर से काड़ दूँगा तो अब तीन सो चाउदा को आप लोग छतीस से गुना करना और उपर बच गया दस की घात साथ इतनी इतनी बल रेखाएं उत्पन होगी और यह बल रेखा बहुत जाता है कि यह कई लाग करोडों के अंदर जाएगा यह मान आप लोगों का तो मैंने पहले ही कह दिया था कि सुरू सुरू में कहा था एक कुलाम आवेश बहुत बढ़ा है लेने के लिए बहुत सारी इलेक्ट रेखाओ की संख्या आवेश के परिमान के समानुपाती होगी कौन सा आवेश जो विद्धु छेत्र उत्पना ठीक है और समानुपाती के चिन्पा ठाने के लिए लिए लिखेंगे और जैसे सुप्त आपको क्यू सुन दिया कि एक कुलाम आवेश के लिए कितनी रेखाई आप लोग तो एक कुलाम आवेश रखा और वन अपून एफसालर नोट को के के पदों बदला और जब इसको सोलो किया जब इन दोनों को गुना करोगे आप लोग तो इतनी सारी आप लोग को छितर रेखाऊ कि आवेश रखता पड़ेगी यदि एक कुलाम आवेश आपने ले रखना अगला गुंदरम सुना आठवे नमबर का गुंदरम देखना क्या है अगला गुंदरम है कि ये जो विदुच्छेतर रेखाए है यदि आप लोग इन विदुच्छेतर रेखाओं की दिशा समान रखो और इनके बीच दूरी समान रखो ठीक है तो चाए आपनो यहां पे विदुच्छेतर निकाड़ो चाए आपनो यहां विदुच्छेतर निकाड़ो आपको सेम मिलेगा क्योंकि मैंने कहा था कि विदुछेतर रेखाए जहां पास-पास में होती है वहां जादा होता है जहां दूर-दूर होती है वहां कम होता है लेकिन यहां तो सब जगह समान है डारेक्शन भी समान है और बीच की दूरी भी समान तर रेखाए लिए मैंने तो यह याद रखना जब अपनलोग समान तरेखाय काम में लेते हैं विदुचेत्र को प्रदशित करने के लिए तो समझ जाना वो वाला विदुचेत्र कौम सा है बेटा एक समान विदुचेत्र है यूनिफॉर्म एलगते फिल्ट है ठीक है अब यह ऐसे कर दिया ना है जैस समान विदुचेत्र को परदशित कर रहा है कि जहां पास में होते हैं जादा होता विदुचेत्र जहां दूर दूर होते हैं विदुचेत्र कम होता है तो यह ऐसा मान विदुचेत्र को परदशित कर रहा है इसमें बताना मेटा देरेगो इसमें बताओ और मैं ऐसा कहे रहा हूँ बीच की दूरी बराबर है बताओ ये समान की दुछेतर को परदशित करेगा कि एसमान की दुछेतर को तो बड़ा आप लोगे सोचोगे लेकिन मैं ही बता देता हूँ चलो इदर देखना आप लो कि इसमें बीच की दूरी तो बराबर है, लेकिन हर पॉइंट पे दिशा बदल रही है, हर पॉइंट पे, हर पॉइंट पे, आप चेक कर सकते हो, दिशा कैसे निकालते हैं, तो जिस भी पॉइंट पे दिशा निकालने हैं, इस पर स्रेका की जो, अभी कहा था मैंने आप इदर, यहां कीची इदर, यहां कीची इस पर स्रेखा इदर, तो हर पॉइंट पे भी दुच्छेतर की दिशा बदल रही है, भी इसकी दूरी तो समान है लेकिन भी दुच्छेतर की दिशा बदल रही है, भी दुच्छेतर सदिसरा से है, और किसी सदिस को समान बताना है तो परिमान भी समान होना चाहिए और डायरेक्शन भी समान होना चाहिए यहाँ परिमान और डायरेक्शन दोनों सेम थे लेकिन यहाँ पर डायरेक्शन सेम है परिमान सेम नहीं और यहाँ परिमान सेम है डायरेक्शन सेम नहीं है यहाँ डायरेक्शन अलग अलग है यह भी ऐसमान के दुछेत्र को परदशिक कराई है, ऐसमान इसमें डाइरेकशन से हैं, परीमान अलग अलग, इसमें तो नों से हैं डाइरेक्शन भी और परीमान ही, और जिसने यह बताना तो इसमें सब कुछी अलग है इसमें तो Direction भी अलग है और परिमान भी अलग है तो यह भी अलग है यह भी समां यह समा तो अगला बूंदर हम याद रखना है ये थी विदु छेतर रेखाो के बीच की दूरी समान हो और उनकी दिशा समान हो तो वो एक समान विदुचेतर को परदशित करती है और यदि इन दोनों में से बीच की दूरी मतलब परिमान और डायरेक्शन इन दोनों में से एक भी अलग है या दोनों अलग है तो वो एक समान विदुचेतर को परदशित कर ठीक है तो यह अगला गुंढर फहाई सी सहाँ रखना हमान को परदशित करने के लिए अकश्मां करे ख़ये घीक नहीं इससे अगला गुंध्रम देखिता हाय है हुआ १ी ये है कि येदि कोई चालक है येदि कोई धातू है तो उस धातू उस चालक की सतर पर येदि आवेज दे रखा है तो आवेज जहां वहाँ विदुचेतर वहाँ विदुचेतर रेखा है तो किसी चालक को आवेज दोगे वो आवेज उसकी सतर पर रेता है वो विदुचेतर करेगा उसके लिए आप लोग विदू छेतर रेखाए प्रदशित करोगे तो वो विदू छेतर रेखाए हर चालक की सत्य पर लंबवत होती है लंबवत फिलाल इसको यहां आप लोग याद रख सकते हो जस्ट कुछ दिनों बाद में एक दो दिन बाद में अगला चेप्टर स्टार्ट होने वाला है वहां इसकी में डिटेल से एक्स्प्लेंद करूंगा ठीक है क्या टॉपिक याद रखना किसी धातू की सत्य से आने वाली या आने वाली धातू की सत्य पर आने वाली है धातू की सत्य से गुजरने वाली है ठीक है ना बल रेखा है चेतर रेखा है अमेसा लंबवत होती है उसकी सत्य के साल यह याद रखना है कौन सा किसी चालक या किसी धात्यों की सत्य पर आने वाली है उससे गुजरने वाली छेतर रेखा है अमेसा उसके साथ 90 डिगरी लंबवत होती है ठीक वेटा अगला गुन और यह आप लोगो का वेटा लास्ट यदी विदू छेतर रेखाए जैसे यह पलस है यह पलस है मैं बता रहा हूं पहले आप लोगों को पलस पलस दौनों के विश्की दूरी यह है यदी विदू छेतर रेखाए इस दूरी के अनुदिश मुढ रही है यह इस दूरी के छोरी अनुदिश ने इस दूरी के लुबत ऐसे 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 लंबत जा रही है ऐसे जाए और सेकिंड में ये है यदि इस लंबाई के अनुदिश अनुदिश मतलब इसी की दिशा में मूड रही है तो ये किसी चीज़ को बताती है किस चीज़ को बताती है वो अभी समझा देता हूँ आपको यदि लंबत जा रही है तब अलग बात बताती है और लंबत नहीं जा रही तो ये अलग बात बोल रही है क्या यदि इस लंबाई के अनुदिश मूड रही है तो कुछ अलग है यहाँ पे देखना और यदि लंबाई के लंब जारी तो कुछ अलग है और अब समझो यदि विदु छेतर रिखाए लंबाई के अपनी लंबाई के लंब जारी तो समझ जाना वहाँ आवेश समान निचर के है और उनमें प्रतिकर्ष्ण हो रहा है दोनों छेतर नेखाए यह से दूसरे से दूर भाग रही है तो इसका मतलब वहाँ प्रतिकर्ष्ण हो रहा है क्या हो रहा है प्रतिकर्ष्ण ठीक है यदि आपको छेतर रेखा है इसे नजर आए लंबाई के लंबज जाती हुई नजर आए तो समझ जाना वहाँ जो आवेश है वो सेम निचर के है सजाती आवेश है और उनमें प्रतिकर्शन हो रहा है और यदि आपको छेतर रेखा है लंबाई के अनुदी सी मुड़ को याद रखना है यदि छेतर रेखाए अपनी लंबाई के अनुदिस मुंड रही है तो विजाती आवेशों में आक करशन को प्रदशित करती है और यदि छेतर रेखाए अपनी लंबाई के लंबत जा रही है तो सजाती आवेशों में प्रती करशन को व्यक्त करती है तो य किसी भी जगे पर किसी भी स्तान पर किसी भी बिंदू पर विदुचेतर को परदशित करने के लिए अपन लोग जिन रेखाओं का चित्रात्न रोग से उसको परदशित करने के लिए अपन लोग जो रेखाओं को आप लोग विदुचेतर रेखाओं को आप लोग विदुच क्या है कि विदुचेतर में प्रिख्षim आवेश एकांग धनावेश जिसपा लोग कहते हैं व एकांग धनावेश वो परिक्ष्षनावेश बल्के कारण जिस काल्पनिक रस्ते पर चलता है पस वही काल्पनिक रस्ता विदुचेतर रेखा कहलाती है अब इनके गुन δharma क्या बताया है मैंने आप लोगों कि विदू छेतर रेखा है पलस से आरंब होती है और माइनस पर समात होती है यदि एकल धनावेश है तो उसके लिए अनन्त पर जाके खतम होगी और यदि एकल रेनावेश है तो उसके लिए अनन्त से आती हुई अपन लोग मानते हैं विदू छ ज़िश Certain रेखा के किसी भी बिन्दू पर खीची गई इस परॉसरेखा, किसको बताती है, उस बिन्दू पर विदू चेत्र की दिशा को प्रदशित करती है, ठीक है। लेग ऐसे दो डाइरेक्शन में जा सके ठीक है अगला गुमधरम मैंने आप लोग को बताया कि विदुचेतर रेखा है जहां पास-पास में होती है सगन होती है वहाँ प्रबल विदुचेतर को परदशित करती है वहाँ का विदुचेतर मजबूत होता है पावरफुल होता ह जहां विदुचेतर रेखा है दूर दूर होती है विरल होता है ठीक है विरल होती है वहां दुरूबल विदुचेतर को परदशित करती है इससे आगे मैंने आप लोगों को बताया यदि वो विदुचेतर रेखाओं की जो संख्या है कि कितनी विदुचेतर रेखा किसी आव है वो ठीक है इससे आगे मैंने बताया कि यदि विदुचेतर रेखा परदशित करने के लिए आप लोग समान तर रेखा काम में ले रहे हो तो वो एक समान विदुचेतर को यूनिफॉर्म इलेक्रिक फिल्ड को रिप्रेजेंट करता है और यदि आप लोग जो विदुचेतर को परदशित कर रहे हैं उसके लिए आप लोग बीच की दूरी बदल रहे हो तो वो ऐसे हमान विदुचेतर को परदशित करता है और मैंने लाश्ट में आप लोग को क्या कहा इस अच्छ सजाती आविशों में आकर्शन हो रहा है लंबाई के लंब जारी है तो समझ जाना सजाती आविशों में परतिकर्शन हो रहा है तो ओठ यह अपना था विदुचेतर siis करो कहीं से इधर उधर जो आपके students 12th में थे आपके जो बड़े senior आपसे जिन्होंने exam दे ली उनसे आप request करके बटा मंगवा लो कैसे भी ठीक है एक मेहने का time अभी हो रहे तो एक मेहने में अपना कम से कम 2-3 chapter होंगे और उनके numerical आप साथ साथ करते जाओ साथ साथ notes भी लिखते जाओ याद भी करते ज और बैटा साथ में हर वीडियो को like जरूर किया करो आगे से आगे share जरूर किया करो आप लोग और बैटा comment box में जो मैं आप से पूछता हूं उसका answer जरूर भीजा करो और जो पमी रहे जाती है आपको कुछ question पूछने है तो आपके जो group बना रखे है मेरे जो whatsapp number आप 252 उससे आप लोग मेरे को जरूर कुछ हो ठीक है ओके बैटा थैंक्स मिलते हैं आगे ले वीडियो में